जोस्तों केसे हैं आज 18 अप्रिल 2019 है और अप्डेट ले गया है था जेट एर्वेश पर आपको सबको मालू है कि फैनेंसिली बहुत कंपनी में पहुंच चुकी है और बहुत ही प्रॉब्लम आ दी इस कंपनी को अपरेट करने में और इसके चल लिए बहुत दिनों से चल रह और आज देखेंगे 58.70 आज इसने बनाया है तो कहीं न कहीं 52 वीक लोग बनाने की कोशिश किया है 150 के आसपास इसको अच्छा का सा सपोर्ट भी है और आज देखेंगे फिर एक बार यह उपर 260 की और गया तो लोग इसका 50 158 आया 210 210 से ओपन गिर गिरा है और वहां से सिध जादा गिर के 158 आया है और ज्यादा बॉल्म की बात देखें तो जहां आपका 18 करोर 16 करोर 14 करोर का अबरेज था जपन करोड़ साथ सो सुता सी लाक एक एक और सेट का वॉल्म हुए है कि है भी वॉल्म हुए है सेंटीमेंट यहां पर निकेटी बता रहा है 37 परसेंट माह मार्केट के आप 186 करोर रहा गया विसिफ डेलिवरी पसेंट है जो है तीन से आपर चार पसेंट पांच पसेंट बता रहा है जब तक कोई न्यूज नहीं आता तब तक यह एसाई वर्क आउट करता रहेगा आज अगर इसके चार्ट की बात करें तो इसना सारे पैटर्न तोड़ते हुए अपने सारी लेवल को तोड़ते हुए अपने सारे मोविंग अवरेज लेवल को तोड़ चुका है इसने किसी भी मोविंग अवरेज पर सारे मोविंग अवरेज तोड़े हुए है डेली बेस सब्सक्राइब और कहीं ना कहीं आवर्ली बेसिस पर देखें तो इसमें सब्सक्राइब और उसके नीचे 164 पर जाके क्लोजिंग दिया है अगर इसलिए नहीं लाया कि आपको यह बताना है कि यह निगेटिव है अगर डेली वेसिस पर में इसके आरे से देखने की कोशिस करूं तो आरे से अभी 21 पसें आरे से जो बता रहा है यह आपको एक बाइंग उपर्चुट्टी होगी मुझे जो लगता है मेरा अपना अपिनियन है कि मैं इसको 150 के राउंड बाइं करूं और चुकि यह 158 पर यह था तो अच्छी बाइंगों पर चुट्टी थी वहां पर वापस ही अगर 120 क्यास पस 110 क्यास पस आता तो वहां पर बाइंग करूंगा मैं इसको फोर्ट लेंध में भाइं करना कोशिश करूंगा अगर मैं बस सौ रुप्य लगाना तो मैं 25-25 रुपे करके चार बर लगाने की कोशिश करूंगा और जिस बार शुपाइद लेले हु वे इसाइड यह अगरं 158 पर लेता हु उसकों एकर डिसके अब जला जा थ्मियं परफीट करोंगा और वहां से ही 25 पेंट करोंगा ऐनास से यह भब हेला नमी करोंगा तो मेरे अधान से यह बहुत ही अच्छा सब्सक्राइब होता है कि फ्यूचर में अगर 165.75 पे क्लोजिंग दिया 25 अप्रिल 2019 अगर देखो यह पूट है यह गॉल है डिरिवेटिव में देखने की पोजीशन गोशिच करो तो आपने देखा होगा नेट चेन यहां पर बहुत ही अच्छा हुआ है कि 160 पे 17 रुपेगा चेंज हुआ है इन आइबी अभी बहुत है बॉलाटिल है हो चुक है तो फर्दर 120 की और जाएगा कि नहीं जाएगा यह तोड़ा डिफकल्ट टास्क है बताना है मेरे अंदार से हो सकता है कि अगर 150 तोड़ता है तो 120 जा सकता है लेकि पहले बनाए तो उसको प्रफिट बूप करके आगे निकल रहे या सौट किये तो निकल रहे है और प्राइस एक्षिन ओपर क्यों जा रहा है तो कहीं नगे उनको थोड़ी सी मंदी दिख रही है इसमें जैन्मीन है अभी तो थोड़ा मंदी दिखेगा हो सकता 120 यह जा रह शी कि उसका एक करन के है कि करना यह देरो यह दिखेया अरे यहां पे ग्हांगने यहां दोवार। यहां पर यहां पर दाले हुए है लेकिन वह एक्षिट नहीं हुआ क्योंकि आस प्राइस ज्यादा था और दूसरी चीज दिखाऊ तो मैं 30 में का जब डेरिवेट्टि पोजिशन देखने के लिए गया तो यहां पर एक रुप्य पर दे देना चाही था तो यह एक रीजन है जहां मुझे समझ में आ रहा है कि कहीं न कहीं यह 300 की और जाता हूँ आगे दीख सकता है एक मैं इसमें यह पंतल यह जब चाहिए कोड़ को कि एक सेंडिमेंटल फॉल जानके किराया हुआ हो इसकी मुझे नहीं मालु है मैं इसमें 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 तेज़ी ही देखता हूं और यहां पर पहले भी एबर सपोर्ट लिया हुआ 168 की 70 आसपास 162 पर आज का जो लो है 158 है ठीक पुर्पुराने लोगों तोड़ा है नो डाट यह थोड़ा वीक हुआ है चांक्से से इस लोको गर नीचे तोड़े तो कोई बड़ी बात नहीं है यह प्रिवियस 119 रुपय का यहां पर देखेंगे यह बनाया था इसने 29 मार्थ 2009 के आसपास बनाये था 115 गलो तो 115 के लोग के आसपास आप हो सकता है यहां पर आपको कि दीखे तो को बड़ी बात नहीं कि एक सो पंद्र कर लो दिखें तो आपको आपको जो की बनाया था इसने 2009 में है तो मैं उसका सपोर्ट इस्टॉप लोगा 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 मैं सवार पर आपको देखेंगे क्या करना फर्दर पर सुर्पे के स्टॉप लोगा तो फिर देखते हैं लेकिन यहां पर देखेंगे तो डबल बॉटम पैटर्न बनाए जब भी ऐसा पैटर्न बनता लग बग कई पर यहां से यहां तो आपवाड लेता है यह उपर की और जा अबर की और ले तो वहां पर बना सकते हैं 150 पर इसको बहुत अच्छा सपोर्ट है 150 तोड़ता है कि पहले यह देखना है आज भी जो देखेंगे यह 158 बनाए 150 नहीं तोड़ा अगर 150 तोड़ता है तो ठीक है 120 की और जाते पर आपको दीख सकता है 115 की और जो लो है आरेसाइव जो देखेंगे आप आरेसाइओ अगर देखेंगे विकली बेसीस पर भी देखेंगे इस धरी कि फरेसेड एकर देखेंगे अरे लिए पीस परसेंट यह बिए और अगर तक जा सकता है। यह भी पहले लोग जा चुका 18 परसेंट यहां से और हो सकता है कि आपको 16 परसेंट तूटे और यहां पर पोजयटीव बार का सिगनल भी लास्ट मोमेंट पर आया है तो कहीं ना कोई वह एक बाइंग ओपर चोटी करूब में लोग इसको देख सकते हैं लास्ट मोमेंट पर आया हुआ है अगर हम इस्टोकिसराची की बात करो ओर यह 30 मिनेट की बात करो तो थर्टी मिनेट पर चारट पर देख रहा गांँ को jala कि भी स्टोकिस र्यमनेट konse वन डे के वेसिस में थोड़ा सा नीगेटिव ओल्लेडी क्रॉस करके जा चुका है तो वन आउर और थर्टी बिनिट पर देखे तो कहीं न कहीं यह बाइंग सिंगनल की और इस सारा कर रहा है इस तो आरे से ओवर सुट पोजिशन पर है उस्टेव सारा से बाइंग सिंगनल क इस प्ला के बाद यहां पे वाल के वाल रही है जो से चाधि प्ला के लिझे जादे कॉंटिटी मांती है kT तो सकता है कि यह एक जश्ट अप्वाड के लिए सो करने के लिए वोल्यूम के लिए प्राइस तो ज्यादा एक्षण नहीं है वोल्यूम के अनुसर तो सकता है वन ट्वेंटी आपको जाते हैं वे पर दिख सकता है इस पैस लास्ट आधे गंदे की बात करूं तो उस स्यूंवाड पर भी क्या हो रहा है तो तो कि पुलिस डिएवर्स अलेपने और यहां पर नियूज के लिए खाए तो नियूज के कारणा देखेंगें नीचे नीचे के और वापस नीचे एक सिम्नल बटा रहा है नीचे के और वाइंग सिम्नल बता रहा है इस सिम्पल साइस में जो दीख रहा है कि एक बाइंग सिम्नल बंड रहा है और अगर 120 के आसपर जाता है तो मैं इसमें बाइंग ओपर्चुर्टी देखने के कोशिस करूंगा यह सिर्फ टेकनिकल लेनाविसिस है और मुझे कहीं यहां पर एक सपोर्ट लेते तो दीख रहा है अगर मैं इसको मंथली सिस्पे देखने को मिल रहा है तो अगर यह सपोर्ट नहीं लेता वन टुटी पर जाएगा 120 के बाद डीसाईड करेंगे क्या करेंगा मैं 100 रुपीज के स्टॉप लोस्स पर मने रहना पसंद करूंगा और मैं इसमें buying opportunity देखूंगा, मुझे लगता है कि ये आपको वापस 300 के और जाते रिए दिखें तो कोई बड़ी बात नहीं, 280-300 के और जाते रिए आपको दिख सकता है, तो जे टेरवेज में मेरी कोई भी आपको recommendation नहीं है buying selling, आप अपना opinion रख सकते हो, मेरा ये view था, आपको वालब से एक trading किया गया हुआ और कुछ नहीं किया गया है इसमें, एक opportunity group में इसको देखा जा सकता है, और जब तक ये 100 तोड़ता नहीं है, तब तक ये opportunity group में ये है, और मैं इसे 25% करके 4 stage में buying करना पसंद करूंगा, instead of इसको selling करना, 158 का जो लो इसने मनाए था, जो आप एक बहुत अच्छी opportunity थी और फिर हाँ पर 120 बनाता था, तो में वहाँ पर buying के लिए सको सोचूंगा, तो जे टेरवेज में, मेरा एक positive view है, negative नहीं है, कोई ना कोई इसको buying करेगा, और ये आपको first week of में के पहले announcement भी साहत हो जाएगा, और उस से में आपके पास को option नहीं होगा, में में इसका announcement तो होना ही है, में रिजर्ट प्रे एलेक्शन के तेज के चिक्कर में कुछ हो, तो otherwise आपको problem आएगा, as far as bank nifty और nifty concern, अब जैसे जैसे market उपर की और जाए, आप put की और position मनाना, call की और नहीं, और expiry 30 में एका लेना, करण क्या है, market over bout condition में अल पर नौसो तक उदर जा सकता है, लेकिन आपको 30 में के point of view से जब lower rate पे आपको put की position 30 में की मिली, bank nifty या हो, तो आप उस पे put का position watch list पे रखो, जब यह market अप जाए, तब आपको put देखना है, ताकि आपको lower rate पे buying वहां पर मिले, ऐसा feel हो रहा है, साथ majority में सरकार नहीं भी आपको market crash करते वे दिख सकता है, क्योंकि market बहुत जादा उपर bounce किया हुए, तो आपको market में थोड़ा position profit booking दिखेगा, तो जैसे market उपर की और जाया, तो आप put की और position मनाना बेतर रहेगा, मैं ये jet airways की बात दिंग कर रहा था, मैं bank nifty और nifty में position मनाने की बात कर रहा था, ये jet airways में आपको trading point of view से हो सकता है, आपको एक दो मैना hold करना पड़े, में तक hold करना पड़े, लेकिन ये आपको कभी भी bounce back देखे, जैसे 75 रुपे गीरा है, ये 75 रुपे उठता भी है, और ये आपको 280-320 तक जाने का पूरा दम रखता है, ये मेरा को भी buying और selling recommendation नहीं ह मेरा शिर्फ ये open e-end है, आपको buy करना हो तो अपने financial device से बात करने के बाद ही करेंगे, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत दन्माइब,